आज हम बनाएंगे बहुत ही स्वादिष्ट POHA, जो बनाने में बहुत आसान है और खाने में बहुत स्वादिष्ट। एक बार बनाओगे तो बार-बार खाने का मन करेगा। देखिए कितना स्वादिष्ट बनके हमारा POHA तैयार हो रखा है। तो चलो बनाना शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने तीन कटोरी POHA ले लिया है। उसको मैंने अच्छे से साफ़ किया और उसके बाद मैंने इसे तीन से चार पानी से ऐसे रगड़ रगड़ के धो दिया है। उसके बाद इसको मैं छन्नी में रख लूँगी और जब तक इसका पानी निकलता है हम इसके लिए मसाला तैयार करेंगे। सबसे पहले मैंने कढ़ाई में तेल डाला और इसमें मूंगफली को भून लेते हैं। मूंगफली जब तक चटके चटक चटक की आवाज़ न करे और उसके बाद इनका कलर थोड़ा सा ब्राउन सा हो जाएगा, उसके बाद इसको हम निकाल लेंगे। ऐसे ही मीडियम फ्लेम पे भूनेंगे और निकाल लेंगे। इसमें डालने के लिए मैंने एक आल, दो आलू ले लिए थे, दो लिए थे मैंने, और उनको मैंने बारीक बारीक काटा छील के और उसके बाद ऐसे तेल में तल के मैंने ये रख लिए हैं। आलू भी डालेंगे इसमें। अब मैंने तेल रखा, उसी तेल में मैंने सरसों के दाने डाल दिए हैं, लहसुन डाल दिए बारीक बारीक काट के, और KADI PATTA और HARI MIRCH भी डाल देंगे। ये KADI PATTA मैंने सुखा के रखे थे, आप फ्रेश भी डालोगे तो बहुत ही स्वादिष्ट होंगे वो। और अब इनको भून लेते हैं थोड़ी देर तक। अब इसमें PYAAZ डाल देंगे। मैंने बारीक बारीक काट के PYAAZ तैयार कर रखा है, दो PYAAZ ले रखे हैं मैंने। और अब इनको जब तक PYAAZ ट्रांसपेरेंट नहीं हो जाते तब तक भूनेंगे। ऐसे ही धीरे धीरे इनको चलाते रहेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है। जब भी आपका मन करे कि आज रोटियां नहीं बनानी है, आलस आए रोटियां बनाने में, तो फटाफट आप POHA बना सकते हैं और सबको पसंद आएगा घर में। अब इसमें टमाटर डाल देंगे। बारीक बारीक काट के मैंने दो टमाटर ले लिए हैं, वो डाल देंगे। टमाटरों को गलाना नहीं है। अब इसमें हम HALDI, मिर्ची और NAMAK डाल देंगे। ऐसे थोड़ा भून लेंगे इनको और NAMAK स्वाद अनुसार डाल देंगे। अब इसको अच्छे से पका लेंगे थोड़ी देर तक। उसके बाद इसमें AALOO डाल देंगे अब, और AALOO को भी हम इसके मसाले के साथ थोड़ी देर तक पकाएंगे।
ये हमारा POHA बहुत ही स्वादिष्ट बन जाता है। आप बना के देखिए ज़रूर एक बार और मुझे बताइए कि आपका POHA कैसे बना था। आप देखिए मैंने ये धो के रख लिया था, एकदम खिला खिला सा हो गया है, सारा पानी निकल गया है इसका। अब POHA डाल देंगे इसमें। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ, ऐसे करके। अब मिल गया है ये, देखिए कितना सुंदर कलर आ गया है इसका। अब इसमें मूंगफली भी डाल देंगे और मूंगफली के साथ इसको मिला देंगे। अब हमारा POHA बनके एकदम तैयार है। अब इसमें HARA DHANIYA डाल दिया है मैंने बारीक बारीक काट के। देखिए कितना सुंदर लग रहा है, देखते ही इसे खाने का मन हो रहा है। अब इसको मिक्स कर लेंगे धनिया को भी। देखिए बहुत स्वादिष्ट बन रखा है हमारा POHA, एकदम खिला खिला सा POHA हमारा बनके तैयार हो रखा है। गैस का फ्लेम मैंने बंद कर दिया है। अब हमारा POHA बनके एकदम तैयार है। आप इसे बनाइए, खाइए और मुझे बताइए कि आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और Bell icon को भी दबा दीजिए, मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।